पहले एक नजर मौसम की स्थिति पर। मध्य प्रदेश में सर्दी का सितम बरकरार है। मौसम विभाग ने अब अलर्ट भी जारी कर दिया है। भोपाल में तीन दिनों से रात का पारा छह डिग्री से नीचे दर्ज किया जा रहा है। पूरे प्रदेश में ठंड का ऑरेंज और येलो अलर्ट जारी किया गया है। अलग अलग जिलों के स्थिति आपको समझा देते हैं। आगर, मालवा, साथ ही सिवनी, रीवा, बालाघाट, जबलपुर, उमरिया में अलर्ट जारी किया गया है। मध्य प्रदेश में तेज शीतलहर का अलर्ट जारी किया गया है। बैतूल, भोपाल, धार, खंडवा, खरगोन और गुना में भी शीतलहर चलेगी। मध्य प्रदेश में सर्दी का सितम बरकरार है। मौसम विभाग ने सर्दी को लेकर ऑरेंज और येलो अलर्ट जारी किया है। और अधिक जानकारी हम लेंगे, स्थिति को समझेंगे। हमारे सहयोगी सूरज हमारे साथ भोपाल से लाइव बने हुए हैं। सूरज, आने वाले दिनों के लिए भी शीतलहर चलने के आसार मौसम विभाग ने जता दिए हैं। भोपाल में क्या कुछ स्थिति और आगे क्या कुछ देखने को मिल सकता है?
बिल्कुल अवंतिका, जिस तरीके से पश्चिम पश्चिमी विक्षोभ के चलते पाकिस्तान से जो नमी भरी हवा आ रही थी, उसके चलते मध्य प्रदेश में शीतलहर का दौर जारी है और संभावना ये भी है कि अगले 24 घंटे तक इसी तरीके की कड़ाके की ठंड मध्य प्रदेश के लोगों को झेलनी पड़ेगी। हालांकि 29 जनवरी के बाद एक हफ्ते तक यानी 2 फरवरी तक मौसम ठीक रहेगा, हल्की तपिश के साथ ठंडी होगी लेकिन हल्की ठंड रहेगी, यानी कह सकते हैं कि ठंड से छुटकारा मध्य प्रदेश के लोगों को मिलेगा। लेकिन 2 फरवरी के बाद एक बार फिर बारिश का दौर मध्य प्रदेश में आएगा, क्योंकि जिस तरीके से पश्चिमी विक्षोभ की जो हवाएं हैं वो उसके बाद एक हफ्ते तक जब वो सर्कल में वापस आएंगी तो 2 फरवरी के बाद मौसम फिर से परिवर्तित होगा। लेकिन मौजूदा स्थिति की बात करें तो राजधानी भोपाल में भी लगातार तापमान गिरता जा रहा है। पिछले 3 दिनों की बात करें तो पहले 5 डिग्री टेम्परेचर था, कल रात को 3.5 डिग्री टेम्परेचर था। तो कह सकते हैं कि राजधानी भोपाल में कड़ाके की ठंड का दौर जारी है। पचमढ़ी की बात करें, जो हिल स्टेशन है वहाँ पर 1.5 डिग्री टेम्परेचर है। रायसेन में ओस की बूंदें जो हैं हल्की घास पर वो पौधों पर पत्तियों पर जमने लगी हैं। 3 डिग्री तापमान रायसेन का रहा है। बाकी अन्य जिलों की बात करें तो लगातार वहाँ भी कोल्ड वेव, कोल्ड डे जैसी स्थिति है। सहदेव जी की मौसम विभाग ने वहाँ पर ऑरेंज और जो येलो अलर्ट है वो जारी किया है। तो कह सकते हैं कि 29 जनवरी यानी अगले 24 घंटे मध्य प्रदेश में ठंड यथावत रहेगी, यानी कह सकते हैं कड़ाके की ठंड रहेगी, ठंड की ठिठुरन का लोगों को सामना करना पड़ेगा।
जी।
लेकिन 30 जनवरी के बाद हल्की तपिश रहेगी जिससे लोगों को सर्दी से राहत मिलेगी और 2 फरवरी के बाद एक बार फिर मौसम बदलेगा। तो कुल मिलाकर कह सकते हैं जो मौसम विभाग का अनुमान है कि जिस तरीके से क्लाइमेट चेंज के कारण इस तरीके का मौसम हो रहा है, फ्लैक्चुएट हो रहा है, कई बार बारिश हो रही है, ओलावृष्टि हो रही है, कड़ाके की ठंड पड़ रही है और इसी बीच तेज़ तपिश धूप भी निकल रही है।
जी।
तो कह सकते हैं कि कहीं ना कहीं संभावना यही जताई जा रही है कि क्लाइमेट चेंज के, के चलते इस तरीके का मौसम हो रहा है कि एक बार तापमान बढ़ जाता है तो अगले दिन ही तापमान बहुत कम हो जाता है। तो कह सकते हैं कि अभी भोपाल या पूरे मध्य प्रदेश के लोगों को 29 जनवरी यानी कि कल तक और कड़ाके की ठंड का सामना करना पड़ेगा, फिर उन्हें ठंड से थोड़ी राहत मिलेगी।
बिल्कुल।
अवंतिका।
चलिए, शुक्रिया सूरज इस पूरी जानकारी के लिए। तो मध्य प्रदेश में सर्दी का सितम इसी तरह से बरकरार रहने के आसार, आने वाले दिनों के लिए भी अलर्ट जारी किया गया है। तो सर्दी से भी खुद को सावधान रखिए। और।